हेलो एवरीवन, उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग स्वस्थ हैं। SSC selection post phase 10 examination जो कि 1 अगस्त से 5 अगस्त के बीच में हुआ था, उसके आंसर की अभी रिलीज की गई थी। तो मैंने कुछ डेटा आप लोगों से कलेक्ट किया था, उसके बेसिस पे मैं यहाँ पे एक छोटा सा एनालिसिस दूंगा जिससे आपको ये पता चल जाएगा आपकी शिफ्ट ईजी थी या हार्ड थी। ठीक है, Graduation Level पे, Matriculation Level पे, Higher Secondary Level पे ईजीएस शिफ्ट कौन सी रही है, हार्ड शिफ्ट कौन सी रही है, normalization किस तरह से हो सकता है, ठीक है, कितने मार्क्स आपके लगभग इंक्रीज होंगे और टॉपर्स ने कितना स्कोर किया है। ठीक है, ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी। इसके अलावा कुछ और एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन भी दूंगा। Selection Post phase 10 की सभी की सभी शिफ्ट्स की, ठीक है, Matriculation Level का एग्जाम आपका 9 शिफ्ट में हुआ था, Higher Secondary Level का आपका एग्जामिनेशन 5 शिफ्ट्स में हुआ था और Graduation Level का 6 शिफ्ट में हुआ था। इन सब की पीडीएफ Telegram channel पर अपलोड कर दी गई है SSC format और बहुत सारे फॉर्मेट्स के अंदर, वो आप Telegram channel ज्वाइन करके वहाँ से एक्सेस कर सकते हैं। ठीक है, printable format में, मॉक टेस्ट फॉर्मेट में, जीके की वन लाइनर फॉर्मेट में, जिसमें एक पेज पे 25 के 25 क्वेश्चन आ जाए, जैसे आरआरसी ग्रुप डी का एग्जामिनेशन स्टार्ट होने वाला है, SSC और एग्जाम्स आने वाले हैं, तो आप देख सकते हैं जीके किस तरह से क्वेश्चंस उसमें डाले गए हैं। बाकी जो पेड कोर्स यूजर्स हैं उन्हें चैप्टर वाइज पीडीएफ भी प्रोवाइड कर दी जाएगी। जो भी पीडीएफ है इनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, बाकी आप Telegram channel से भी जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। और SSC exam से रिलेटेड सभी इन्फॉर्मेशन के लिए सबसे आसान काम क्या है, RBE यूट्यूब चैनल को फॉलो करना। ठीक है, और Telegram channel पे मैक्सिमम लोग जुड़े हुए हैं, इंडिया का one of the largest Telegram channel है हमारा SSC कैटेगरी के अंदर। Thank you for that. और उम्मीद करता हूँ जल्दी उस पर और ज़्यादा लोग जुड़ेंगे, क्योंकि जितनी मेहनत यूट्यूब पे की गई उससे कहीं ज़्यादा मेहनत टेलीग्राम पे जो हम पीडीएफ क्रिएट करते हैं उसमें जाती है। ठीक है, मेरी वीडियोज भी कम इसलिए आ पाती हैं क्योंकि मैं कोशिश करता हूँ आपको जो भी exams हो रहे हैं उनके लेटेस्ट पीडीएफ बेस्ट फॉर्मेट में प्रोवाइड कर पाऊँ, जिससे कि आप अच्छी प्रैक्टिस कर पाएँ। ठीक है, साथ ही साथ कुछ इंपॉर्टेंट प्लेलिस्ट वगैरह वो आप देख ही लेंगे। Let's move ahead. सबसे पहला सवाल आपको होगा रिजल्ट कब आ सकता है। देखो, Selection Post phase 9 examination हुआ था जो कि जिसकी लास्ट डेट 16 मार्च 2022 थी। ठीक है, इसका रिजल्ट 1 जन जुलाई 2022 को रिलीज किया गया, तो लगभग यहाँ पे 3.5 महीने के बाद टीयर 1 का रिजल्ट आया। तो यहाँ पे इस बार इतना टाइम मेरे हिसाब से नहीं लगेगा, इस बार शिफ्ट्स भी कम है पिछली बारी से, और वैसे उसका ज़्यादा इंपैक्ट नहीं है, SSC थोड़ा फास्ट काम कर रहा है, तो 2 से 3 महीने मैक्सिमम मान के चलो, तो it is most probable that आपका टीयर 1 का रिजल्ट अक्टूबर में पब्लिश कर दिया जाए। ठीक है, रिजल्ट कैसा आता है, कट ऑफ कैसे निकलती है, वो एक video है फेज 9 के टीयर 1 के रिजल्ट की, वो आप देख लेंगे आई बटन पे, वहां से आपको और अच्छा आइडिया लग जाएगा, क्योंकि हर पोस्ट कोड के हिसाब से अलग अलग कट ऑफ आपकी निकाली जाएगी। ठीक है, वैकेंसीज की बात करें, इस बार हमारे पास 2065 वैकेंसीज थी। ठीक है, रीजन वाइज आप यहाँ पे वैकेंसीज देख सकते हैं, तीनों मैट्रिकुलेशन, ग्रेजुएशन और Higher Secondary Level की मिला के। ठीक, उसके बाद अगर किसी पर्टिकुलर पोस्ट कोड के लिए आपकी 5 से तक वैकेंसी होती है, मतलब 1 या 2 या 3 या 4 या 5 यहाँ तक वैकेंसी जाती है, तो 20 गुना कैंडिडेट टीयर 1 क्वालिफाई करते हैं। अगर आपकी 5 से ज़्यादा वैकेंसीज हैं तो जनरली 10 गुना कैंडिडेट्स क्वालिफाई करते हैं। ठीक है, लेकिन मिनिमम आपके 100 कैंडिडेट्स तो वो रखते ही हैं अगर 5 से ज़्यादा वैकेंसीज हैं। ठीक, तो कट ऑफ कितनी वैकेंसीज हैं, कितने कैंडिडेट्स को बुलाना है, इन सब चीज़ों को ध्यान में रख के फिक्स की जाती है। ठीक, तो ये हमारी कुछ पीडीएफ्स हैं जो आप फॉलो कर सकते हैं और RBE एप्लीकेशन से कंप्लीट मैथ्स का कोर्स देख सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। डेडिकेटेड टेलीग्राम ग्रुप होता है, हर क्लास की पीडीएफ्स आपको मिल जाती हैं फॉर रेफरेंस पर्पस। और चैप्टर वाइज जो पीडीएफ्स हम बनाते हैं, जो आप Selection Post phase 10 के आंसर की आ गई, एक हफ्ते के अंदर इसकी भी इंग्लिश मैथ जीके और रीजनिंग की आपको चैप्टर वाइज पीडीएफ टेली एप्लीकेशन पर डाल दी जाएगी। जो पेड कोर्स यूजर्स है, मैथ्स के कोर्स की यूजर्स हो या पीडीएफ कोर्स यूजर्स, सबको मिल जाएगी, ठीक है। वहाँ से आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। MTS की भी सारी शिफ्ट की डाल दी गई है, सिर्फ मैथ्स की बची है वो जल्दी मिल जाएगी, ठीक। अब हम आते हैं अपने एनालिसिस पे, ठीक है। सर्वे में पार्टिसिपेशन टोटल 4701 कैंडिडेट्स ने किया, ठीक है। इनमें से कुछ लोगों ने गलत एंट्रीज भी डाली तो वो सारा डेटा हटाया गया। और अगर मैं बात करता हूँ Matriculation Level पे, तो जो टॉप किया है Matriculation Level पे वो किया है सत्य प्रकाश प्रधान ने। इनका जो टोटल रो स्कोर बना है, ठीक है, वो बना है 187 मार्क्स आउट ऑफ 200। इनके जीके में भी काफ़ी अच्छे स्कोर है, जीके में 39.5 स्कोर किया है, ठीक है। मैथ्स में पूरा स्कोर है, इंग्लिश में 47.5 है और रीजनिंग में भी पूरा स्कोर किया है, ठीक है। इनका फीडबैक भी हमारे चैनल के लिए और analysis so much helpful to decide the future goals, ठीक। उसके बाद यहाँ पे सेकंड पे है रवि वर्मा, जिन्होंने 180 स्कोर किया है। थर्ड पे है आलोक कुमार, उन्होंने भी 180 स्कोर किया है। और उसके बाद है हमारे पास आलोक, उनका 178 है, ऋषि है उनका 177 है, एंड संजीत कुमार जहाँ है उनका स्कोर यहाँ पे 175.5 है। तो इस तरह से स्कोर जा रहा है। अगर टॉप 10 को मैं देखता हूँ तो 177.45 हमारा एवरेज स्कोर रहा है, ठीक है। रीजनिंग में एवरेज स्कोर टॉपर्स का अगर हम देखें, काफी लोगों ने 50 में से 50 स्कोर किया, 49 एवरेज जा रहा है, ठीक है। इंग्लिश में एवरेज जा रहा है 44.35, मैथ्स में स्कोर जा रहा है 49.3। तो इससे ये पता चल रहा है कि मैथ्स का लेवल मुश्किल नहीं रहा होगा ज़्यादा, ठीक है। वैसे अगर हम देखें भी तो टॉपर्स का मैथ्स में पूरे ही आ रहे होते हैं ज़्यादातर। और अगर जनरल अवेयरनेस की बात करें तो इनका 34.75, तो ये जनरल अवेयरनेस में भी बहुत अच्छा स्कोर गया है, दैट्स अ गुड थिंग। अगर मैं Matriculation Level का आपको डेटा दिखाऊं तो आप देखेंगे यहाँ पे नो शिफ्ट में एग्जाम हुआ है, ठीक है। यहाँ पे एवरेज में रीजनिंग में लोग कितना स्कोर कर रहे हैं, इंग्लिश में, मैथ्स में, जनरल अवेयरनेस में, ये डेटा आपको दिखेगा। टोटल एवरेज लोगों का कितना जा रहा है वो मिल जाएगा, ठीक है। ऐसी सारी शिफ्ट का देख सकते हैं, नो की नो शिफ्ट का। और यहाँ पे जो एवरेज स्कोर जा रहा है यहाँ पे 135.97 जा रहा है, सारी शिफ्ट का कंबाइन करके देखें तो, ठीक है। जीके में एवरेज स्कोर यहाँ पे 21 मार्क्स है आपका, मैथ्स में 40 है, इंग्लिश में 31 है और आपका रीजनिंग में 43.66 है, ठीक। इसके बाद जो स्कोर्स है हमारे सर्वे में जिन लोगों ने पार्टिसिपेशन किया, टोटल Matriculation Level से 1197 जो सही एंट्रीज लगी है वो हैं। और इसमें आप देख सकते हैं 180 से स्कोर करने वाले हमारे पास टोटल 4 कैंडिडेट्स हैं, ठीक है। एक हमारे पास 1 अगस्त शिफ्ट 1 से है और ये 1 अगस्त शिफ्ट 1 जैसे कि आपको पता है ये ईजीएस शिफ्ट भी है Matriculation Level के लिए। आप देखेंगे यहाँ पे 139.70 एवरेज स्कोर जा रहा है 1 अगस्त की शिफ्ट 1 और 1 अगस्त की शिफ्ट 2 में। बाकी शिफ्ट्स में आपका जो मिनिमम है आप देखेंगे यहाँ पे 125.04 भी है, ठीक है, तो यहाँ पे चौदह पंद्रह नंबर का वेरिएशन है शिफ्ट के लेवल में। इसलिए आप देखेंगे स्टार्टिंग की दो शिफ्ट बहुत ईजी हैं, तो इसमें एवरेज लोग जो स्कोर कर रहे हैं एक सौ अस्सी से ज़्यादा स्कोर करने वाले बस इन दो शिफ्ट में और कहीं आपको मिलेंगे भी नहीं। ठीक है, तो यहाँ पे टोटल चार स्टूडेंट है जिनका एक सौ अस्सी या एक सौ अस्सी से ज़्यादा स्कोर है। एक सौ पचहत्तर से ज़्यादा स्कोर करने वाले शिफ्ट वाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं, टोटल देखना है तो आप नीचे यहाँ पे देख सकते हैं। एक सौ पैंसठ के बराबर या उससे ज़्यादा स्कोर करने वाले हमारे पास सिक्सटी नाइन है। ऐसे ही एक सौ तीस से ज़्यादा स्कोर करने वाले हमारे सर्वे में एट जीरो एट कैंडिडेट्स हैं। वन फोर्टी से ज़्यादा स्कोर करने वाले फाइव नाइन्टी सेवन। अगर Higher Secondary level की बात करूँ तो यहाँ पे जो टॉपर्स का स्कोर गया, टॉप किया हर्ष प्रताप सिंह ने, ठीक है, इन्होंने one sixty nine point five score किया है। ठीक है, ये एक अगस्त की शिफ्ट थ्री का पेपर था इनका, और इनका कुछ यहाँ पे फीडबैक भी है लोगों के, आप देख सकते हैं। बाकी ये है एवरेज स्कोर रीजनिंग में यहाँ पे forty seven point one eight है, इंग्लिश में थर्टी एट पॉइंट सिक्स एट है, मैथ्स में यहाँ पे फोर्टी सिक्स पॉइंट नाइन सिक्स है, और जनरल अवेयरनेस में यहाँ पे ट्वेंटी फाइव पॉइंट फाइव फोर रहा है। ये टॉपर्स का एवरेज स्कोर है। अगर मैं बात करता हूँ Higher Secondary level पाँच शिफ्ट में क्योंकि पेपर हुआ था, हर शिफ्ट का एवरेज स्कोर देख सकते हैं आप यहाँ पे। जो मिनिमम हमारे पास गया है वो 129 गया है और मैक्सिमम गया है यहाँ पे 135। तो यहाँ पे ज़्यादा चेंजेस normalization के बाद देखने को नहीं मिलेंगे। ठीक है, टोटल एवरेज देखें तो 132.43 गया है, और यहाँ पे हमारे सर्वे में 1173 कैंडिडेट्स ने इससे पार्टिसिपेट किया था। नंबर ऑफ कैंडिडेट्स किसकी शिफ्ट में कितने थे उसका डेटा यहाँ पे है, और 110 से ज़्यादा 120 से ज़्यादा स्कोर करने वाले किसकी शिफ्ट में कितने कैंडिडेट्स हैं वो यहाँ पे देख सकते हैं। अब ऐसा होगा जो ईजीएस्ट शिफ्ट रहेगी हमारे पास, जैसे यहाँ पे एक अगस्त की शिफ्ट थ्री ईजीएस्ट रही है, तो एक अगस्त की शिफ्ट थ्री ऐसी होगी जिसमें मैक्सिमम नंबर लोग होंगे जो एक सौ सत्तर ज़्यादा क्रॉस कर रहे होंगे। जैसे आप देखेंगे यहाँ पे एक सौ सत्तर से ज़्यादा क्रॉस करने वाले एक अगस्त की शिफ्ट वन में तेरह लोग हैं। ठीक है, दो लोग हैं दो अगस्त की शिफ्ट टू में, बाकी तीनों शिफ्ट में कोई भी पर्सन ऐसा नहीं जो एक सौ सत्तर से ज़्यादा स्कोर कर रहा है सर्वे में। तो ये ईजीएस शिफ्ट में ज़्यादा लोग ऑब्वियसली स्कोर करेंगे, लेकिन normalization के बाद ये सारी की सारी चीज़ें बैलेंस हो जाएंगी। ठीक है, और Selection Post में एक बड़ी दिक्कत ये भी है कि टीयर वन के बाद जब रिजल्ट आता है आपको ये तो पता चल जाएगा आपकी कट ऑफ क्लियर हो गई, लेकिन आपके मार्क्स कितने बने हैं ये बताते नहीं है, फाइनल रिजल्ट में देते हैं। इसके पीछे पता नहीं ऐसा क्यों करते हैं, लेकिन SSC को मार्क्स एटलीस्ट रिलीज करने चाहिए। ठीक है, जो भी रीजन हो, लेकिन मार्क्स ऐसे रोकना सही नहीं है। ठीक है, तो you should file grievance in SSC कि टीयर वन की जब रिजल्ट आए उसके बाद उसके मार्क्स भी दे दो। लास्ट तक के रोकने का क्या ही मतलब बनता है Selection Post में, तुम लास्ट तक ये श्योर नहीं रहोगे कितने मार्क्स बढ़े normalization में कितने घटे। ठीक है, एनालिसिस से थोड़ा बहुत आपको आइडिया लग रहा है, बट एग्जैक्टली क्या हुआ वो नहीं पता चलेगा। अगर मैं graduation level की बात करता हूँ तो हाईएस्ट स्कोर 179 मार्क्स गया है, फिर सेकंड नंबर पे 175, फिर 175, फिर 174, ठीक है, और यहाँ पे 174, और इस तरह से टोटल देखें टॉप टेन अराउंड कैंडिडेट्स हैं यहाँ पे, तो उनका एवरेज स्कोर इन सेक्शंस में आप देख सकते हैं। और यहाँ पे छः शिफ्ट में पेपर हुआ था, आप देखेंगे एवरेज स्कोर 132.06 रहा है, जिसमें जो सबसे हार्डेस्ट शिफ्ट रही है हमारे पास वो रही है यहाँ पे चार अगस्त की शिफ्ट टू, और सबसे जो ईजीएस्ट शिफ्ट रही है वो दो अगस्त की शिफ्ट थ्री रही है। ठीक है, दो अगस्त की शिफ्ट थ्री काफ़ी ज़्यादा ईजी रही है बाकी शिफ्ट के कंपेरिजन में अगर हम देखें तो। ठीक है, ओवरऑल अगर मैं देखता हूँ यहाँ पे सत्रह सौ आठ लोगों ने Graduation Level से जिन्होंने फॉर्म भरा था उन्होंने सर्वे में पार्टिसिपेट किया। ठीक है, एक सौ पचास से ज़्यादा स्कोर करने वाले थ्री फिफ्टी एट कैंडिडेट्स हैं हमारे सर्वे में, एक सौ चालीस से ज़्यादा स्कोर करने वाले सिक्स सिक्सटी एट कैंडिडेट्स हैं। आगे बढ़ते हैं, ये मैं ओवरऑल आपको एक बार पिक्चर दिखा देता हूँ graduation level, higher secondary level और Matriculation Level पे ओवरऑल कैसा कैसा स्कोर रहा है, टोटल एवरेजेस सारी की सारी शिफ्ट का। तो ये उन्नीस शिफ्ट है, सॉरी बीस शिफ्ट है हमारे पास। आप देखेंगे यहाँ पे ग्रैंड टोटल अगर सारी शिफ्ट को कंबाइन कर दिया जाए तो लोग रीजनिंग में एवरेज में 42, इंग्लिश में 33, मैथ्स में 40 अराउंड और जीके में 17 अराउंड स्कोर कर रहे हैं। अगर आप कंपेयर करना चाहें Graduation Level के और Higher Secondary Level और Matriculation Level में, तो आप एक डिफरेंस ऑब्जर्व कर पाएंगे कि Graduation Level के जो स्टूडेंट्स हैं उन्होंने इंग्लिश में ज़्यादा स्कोर किया है, Matriculation Level के स्टूडेंट्स ने इंग्लिश में मिनिमम स्कोर किया है एवरेज में। ठीक है, अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे जीके, जीके में Matriculation Level के स्टूडेंट्स ने सबसे ज़्यादा स्कोर किया है, Graduation Level के स्टूडेंट्स ने सबसे कम स्कोर किया है। ठीक है, और थोड़ा सा फर्क रहेगा भी जीके में। अब आप जब आप पीडीएफ देखेंगे Matriculation Level और हायर Graduation Level की तो आप फ़र्क समझ पाएंगे हल्का हल्का। ठीक, आगे मैं बात करता हूँ, बाकी एनालिसिस हो पाया चैप्टर वाइज तो मैं कोशिश करता हूँ डालने की, पीडीएफ तो बनी जाएंगी जल्दी, तीन से चार दिन में जीके, इंग्लिश और रीजनिंग की तो मिल ही जाएगी, मैथ्स की में कई बार थोड़ा टाइम लग जाता है। तो जब चैप्टर वाइज बन जाएंगी तो उसका एक एनालिसिस, दो तीन exams और भी हुए हैं पीछे जिनकी चैप्टर वाइज एनालिसिस मैंने नहीं दी है यूट्यूब पे, तो वो सारी या तो एक साथ दे दूंगा या जो भी होगा बनाते हैं वीडियो। ठीक है, थोड़ा सा मैं बिजी हो जाता हूँ आजकल क्योंकि आपको भी पता है थोड़ा सा एक्सपेंड करने की कोशिश कर रहे हैं। ठीक है, और सही तरीके से एक्सपेंड करने में मतलब without going into wrong practice सही तरीके से बिल्कुल जेन्युइन तरीके से करने में टाइम लगता है। ठीक है, और takes a lot of effort, तो वो हम कोशिश कर रहे हैं। बाकी normalization में कितने मार्क्स आपके इंक्रीज हो सकते हैं ऑन एन एवरेज, अगर आप चार अगस्त शिफ्ट टू में आपने पेपर दिया था अपना Graduation Level का, तो आपके expected अगर आप एक one twenty three point nine four करेंगे तो आपके सोलह मार्क्स तक इंक्रीज कर जाएं। ऐसे ही यहाँ पे पाँच अगस्त की शिफ्ट थ्री में, बाकी यहाँ पे लिख रहा है आप यहाँ से ऑब्जर्व कर सकते हैं। जैसे ये दो अगस्त की शिफ्ट थ्री हो सकता है इसमें कुछ लोगों के मार्क्स डिक्रीज भी हो जाए, ठीक है, एक दो number, it is also quite possible. ऐसे Higher Secondary Level पे expected इंक्रीज किस किस शिफ्ट में कितना होगा, मैंने हार्डनेस के लेवल पे वो कर दिया है चेंज। ठीक है, ये हमारी हार्डेस्ट शिफ्ट है, ये हमारी ईजीएस्ट शिफ्ट है नीचे वाली। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये Matriculation Level का है, ये हमारी हार्डेस्ट शिफ्ट है और ये हमारी ईजीएस्ट शिफ्ट है। ठीक है, कितना कितना इंक्रीज होगा लगभग वो आप यहाँ पे दिखेगा, ये रफ आइडिया है। ठीक है, based on the date your data. बाकी Telegram channel पे जो पीडीएफ है वो आपको अभी दिखाता हूँ। ठीक है, हल्का सा मैथ्स कोर्स के बारे में, जिन लोगों को अपकमिंग SSC exams की तैयारी करनी है, आपको पता है वैकेंसीज ठीक ही हैं, इस बार CPO की आ गई है चार हज़ार प्लस, CGL में भी बहुत अच्छी आनी है, तो अगर CGL आपका टारगेट है तो जान लगा दो यार इस बार, ये जो अपॉर्चुनिटी है नहीं मिलेगी, मैं बोल रहा हूँ आपको, ठीक है। बच्चे बहुत ज़्यादा पढ़ रहे हैं इस बार, ठीक है। तो कंपटीशन नो डाउट वैकेंसी अच्छी होंगी तो चांसेस ज़्यादा होंगे, लेकिन कंपटीशन मिलेगा बिल्कुल भी लीनियंटली मत लेना, ठीक है। और अगले साल से मोस्ट प्रोबेबली सीईटी हो तो इस बार अच्छी मेहनत कर लो। ऑल्दो ये डायलॉग मैं कई बार बोल चुका हूँ कि अगले साल से सीईटी हो शायद, तो आप मेहनत कर लो, सीईटी होता नहीं है, but still I am saying this, क्योंकि SSC इस बार फास्ट कर रहा है तो ये अपना बैकलॉग निपटा रहे हैं, तो चांसेस हैं अगले साल ये करवा दें सीईटी, ठीक है। क्योंकि बैंक और SSC अलाइन हो ही नहीं पा रहे थे, बैंक के 2022 के चल रहे थे, SSC के 2021 के एग्जाम चल रहे थे, इस बार SSC ने थोड़ा फास्ट करके 2022 के 2022 में करवाने की कोशिश कर रहे हैं। तो इट इज प्रोबेबल कि सीईटी पे अगले साल कुछ ना कुछ हो। सो जस्ट प्रिपेयर हार्ड। अभी आपको पैटर्न पता है, सारे previous year papers Telegram channel पर डाले गए हैं, दो दो तीन तीन साल के सारे मिल जाएंगे, मॉक टेस्ट फॉर्मेट में पीडीएफ डाली गई है प्रैक्टिस के लिए, ठीक है। जीके की वन लाइनर पीडीएफ डाली है, वो यूज करें। बाकी मैथ्स कोर्स है ही आपके पास अपना बेस्ट लेटेस्ट क्वेश्चंस के साथ, जो कि उन प्रैक्टिसेस के साथ जो आप एग्जाम में यूज कर सकते हैं सिलेक्शन तक पहुंचने के लिए, तो उसका इस्तेमाल करें। चैप्टर वाइज पीडीएफ का सब्सक्रिप्शन लेना है वो ले सकते हैं, मैथ्स कोर्स का जो कि फ्री रहता है, ठीक है। अब मैं Telegram channel की एक बार पीडीएफ बताता हूँ, जो लोग Telegram channel से जुड़े हैं तो बहुत अच्छा, ठीक है, जुड़े रहे Telegram channel से। बाकी जो लोग नहीं जुड़े हैं तो आपको जुड़ जाना चाहिए, क्योंकि Telegram channel पे इतनी पीडीएफ्स है ना, ठीक है। अगर मुझसे पूछो कोई कि सर ये वाली पीडीएफ आप दे दो, तो मेरे को भी Telegram channel पे जाना पड़ता है ढूंढने के लिए, ठीक है। We have a lot of PDF, जो भी एग्जाम होते हैं सबकी पीडीएफ्स आपको यहाँ पे Telegram channel पे मिलती है, ठीक है। जितना कोर्स से कमाई होती है उसमें का बहुत बड़ा हिस्सा पीडीएफ बनाने में जाता है, ठीक है। ये चीज़ ध्यान रखना, जो कि फ्री में प्रोवाइड की जा रही है आपको Telegram channel पर। अगर आप यहाँ पे देखोगे ये आ, ये आपकी सारी की सारी Selection Post की पीडीएफ्स हैं इतनी सारी कि इंग्लिश में, हिंदी में, मैथ्स की। हाँ, जैसे मैं खोल देता हूँ एक पीडीएफ मैथ की, मैंने ये खोली है पीडीएफ मॉक फॉर्मेट में, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड की, इंग्लिश की, Matriculation Level की। तो नो शिफ्ट में पेपर हुआ था आपका ये, जिस शिफ्ट पे क्लिक करेंगे आप उस शिफ्ट पे पहुंच जाएंगे। मैंने तीन अगस्त की शिफ्ट पे क्लिक करा, तीन अगस्त की शिफ्ट, ये क्वेश्चन आ गया आपका, उसके नीचे चारों ऑप्शंस आ गए, क्वेश्चन चारों ऑप्शन मॉक फॉर्मेट में है। पच्चीस के पच्चीस क्वेश्चन कम से कम पेजेस के अंदर, तीन पेजेस के अंदर आपके पच्चीस के पच्चीस क्वेश्चन आएंगे। इंग्लिश के क्वेश्चन अलग हैं, हिंदी के क्वेश्चन अलग हैं, कि ऐसा ना हो कि इंग्लिश और हिंदी साथ में डाल दिया तो हिंदी तो आपके ज्यादा पेजेस लग रहे हैं, मिनिमम पेजेस जिससे आपके लगे और साथ के साथ उसकी आंसर की, ठीक है, जिससे कि आप अपना चेक कर पाए आपका प्रेजेंट लेवल क्या चल रहा है, ठीक है। ऐसी बाकी किसी भी शिफ्ट पे जाएंगे आप क्लिक करके डायरेक्टली देख सकते हैं। अगर मैं Telegram channel पे ही जाता हूँ, से in general intelligence and reasoning की निकाल लेता हूँ, ये अभी इंग्लिश की खोली थी, हिंदी की खोल ली मैंने जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग की।
तो यहाँ पे भी सेम ही चीज़ होगी, ठीक है। जो भी आपको पीडीएफ, ये सारी मेट्रिकुलेशन की खुली है, 4 अगस्त की शिफ्ट 1 पे क्लिक करा, 4 अगस्त की शिफ्ट 1 आ गई, ठीक है। क्वेश्चन का कलर अलग, ऑप्शंस के कलर भी इस बार अलग रखे हैं, जिससे कि आप जब प्रैक्टिस करें तो आपकी आईज पे ज़्यादा लोड ना पड़ेगा, आप क्वेश्चन और आंसर को अलग से आइडेंटिफाई कर पाए, ठीक है। बाकी लास्ट में इसकी सबकी आपको आंसर की मिल जाएगी, पीडीएफ खत्म होती है सारी की सारी शिफ्ट्स। ये Matriculation Level की इंग्लिश, हिंदी, जीके, इंग्लिश, जीके, रीजनिंग और मैथ्स, Higher Secondary level की सेम और Graduation Level की सेम, ये सारी फ्री पीडीएफ Telegram channel पर ऑलरेडी अवेलेबल है, चैप्टर वाइज आपको एप्लीकेशन पे मिलेंगी, ठीक है। So bye bye everyone, take care, have a nice day and जय हिंद।